क्वेश्चन है, in given figure find tan P minus cot R. हमको tan P minus cot R find करना है। तो हमारे पास इस क्वेश्चन में डायग्राम दे रखा है एक राइट एंगल्ड ट्राइंगल का, पी क्यू आर का, ठीक है ना, जहाँ क्यू पर राइट एंगल है। पी क्यू क्या दे रखी है, ट्वेल्व सेंटीमीटर, और पी आर क्या दे रखा है, थर्टीन सेंटीमीटर। तो देखिए ये तो होता है हाइपोटेनियस, ये होता है परपेंडिकुलर, और ये है बेस, ठीक है, ये इस राइट एंगल के लिए, ठीक है, क्यू के लिए। तो अब हम इसको यूज़ करके ये बेस क्यू आर फाइंड कर लेते हैं, ठीक है ना। तो क्या यूज़ करेंगे हम, पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम जो होती है hypotenuse square is equals to perpendicular square plus base square. तो यहाँ हाइपोटेनियस क्या है, हाइपोटेनियस स्क्वायर मतलब पी आर का स्क्वायर, तो ये रहा पी आर स्क्वायर, यहाँ हमने लिख दिया, ठीक है, is equals to perpendicular square. इसके लिए परपेंडिकुलर क्या है, क्यू, क्यू एंगल के लिए, यहाँ नाइन्टी डिग्री के लिए पी क्यू क्या है, पी क्यू, तो पी क्यू स्क्वायर, और बेस क्यू आर, तो क्यू आर स्क्वायर। तो हमारे पास पी क्यू है और पी आर है, तो दोनों की वैल्यूज़ रख देंगे। पी आर की वैल्यू होती है थर्टीन, यहाँ दे रखी है, तो थर्टीन का स्क्वायर प्लस पी क्यू की वैल्यू दे रखी है ट्वेल्व, तो ट्वेल्व का स्क्वायर। क्यू आर नहीं दे रखा तो वो हमको निकालना है, तो क्यू आर की जगह क्यू आर का स्क्वायर ही रहेगा। थर्टीन का स्क्वायर होता है वन हंड्रेड सिक्सटी नाइन और ट्वेल्व का स्क्वायर होता है one hundred forty, forty four, one hundred forty four. तो क्या होगा, फिर ये वन हंड्रेड फोर्टी फोर इधर चला जाएगा, तो ये वन हंड्रेड सिक्सटी नाइन में से माइनस हो जाएगा और इधर राइट हैंड साइड में क्यू आर स्क्वायर अकेला रह जाएगा। वन हंड्रेड सिक्सटी नाइन में से वन हंड्रेड फोर्टी फोर माइनस हुआ तो ट्वेंटी फाइव बचा, is equals to right hand side में क्यू आर स्क्वायर। तो जब ये स्क्वायर हटता है तो सामने जो भी नंबर होता है ना उसके ऊपर अंडर रूट लग जाता है। तो क्यू आर हटा होगा, यहाँ हटा तो ट्वेंटी फाइव के ऊपर अंडर रूट लगा, और under root of twenty five क्या होता है, फाइव होता है। तो वैल्यू क्या आ गई क्यू आर की, फाइव सेंटीमीटर। इसकी वैल्यू क्या आ गई, फाइव सेंटीमीटर। अब हमारे को टेन पी फाउंड करना है, क्या फाउंड करना है, टेन पी। और यहाँ किस एंगल के अकॉर्डिंग हो रहा है, पी एंगल के अकॉर्डिंग। तो ये पी है, पी के सामने वाला जो होता है, सामने वाला साइड वो हो जाता है परपेंडिकुलर। क्या हो जाता है, परपेंडिकुलर। और ये जो साइड होती है बिल्कुल लगकर, ये हो जाती बेस, ठीक है। तो टेन का फॉर्मूला है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो यहाँ परपेंडिकुलर है पी, ए, क्या नाम है, क्यू आर, परपेंडिकुलर है क्यू आर, तो ऊपर लिखा है यहाँ क्यू आर और नीचे पी क्यू। तो देखो Q R upon P Q, और इनकी वैल्यूज़ रख दी हमने फाइव बाई ट्वेल्व, क्योंकि क्यू आर हमने अभी जस्ट फाइंड करा है फाइव है, ठीक है। तो ये हो गई वैल्यू टेन पी की फाइव बाई ट्वेल्व। अब हमको Cot आर निकालना है, और किस एंगल के अकॉर्डिंग, आर एंगल के अकॉर्डिंग। तो यहाँ आर है, आर के सामने वाला तो हो गया परपेंडिकुलर और ये क्यू आर हो गया बेस। कॉट थीटा का फॉर्मूला होता है बेस अपॉन परपेंडिकुलर। तो इस आर वाले एंगल के लिए बेस क्या हो गया था, क्यू आर, तो क्यू आर ऊपर लिख दिया, और परपेंडिकुलर हो गया था सामने वाली साइड मतलब पी क्यू, तो पी क्यू लिख दिया हमने, और इनकी वैल्यूज़ हमने लिख दी। तो फाइव बाई ट्वेल्व, इसकी भी वैल्यू फाइव बाई ट्वेल्व आ गई। अब हमको निकालना था tan P minus cot R, तो टेन पी की वैल्यू थी फाइव बाई ट्वेल्व और Cot आर की वैल्यू भी फाइव बाई ट्वेल्व, और ये दोनों माइनस कर रहे हैं हम, तो फाइव बाई ट्वेल्व में से फाइव बाई ट्वेल्व माइनस होगा तो फाइनली आंसर आ जाएगा ज़ीरो। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया ज़ीरो।